इस सप्ताह एस्ट्रो साइकिल में काफी एक्टिविटी रहने वाली है। सूर्य, मंगल और शुक्र तीनों ग्रह राशि परिवर्तन करेंगे। मंगल 12 मार्च को राशि परिवर्तन करेंगे। बुध की राशि मिथुन में गोचर करना शुरू करेंगे। 12 मार्च को ही शुक्र राशि परिवर्तन करेंगे और अपनी उच्च राशि मीन से निकलकर मंगल की राशि मेष में गोचर करना शुरू करेंगे। सूर्य इसी सप्ताह 15 मार्च गुरु की मीन राशि में गोचर करेंगे। इससे हमें बाजार में थोड़ी स्थिरता नजर आ सकती है। अगले सप्ताह के Bazar ke star की बात करने से पहले आइए जानते हैं कि पिछले सप्ताह बाजार को लेकर हमारी गणना कैसी रही। 6 मार्च को चंद्रमा केतु के मघा नक्षत्र में, सूर्य गुरु के पूर्व भाद्रपद नक्षत्र में, मंगल अपनी ही मृगशिरा नक्षत्र में और गुरु व शुक्र दोनों ही ग्रह बुध के रेवती नक्षत्र में गोचर कर रहे थे। लिहाजा हमारी गणना बाजार में तेजी की थी और इस दिन बाजार हरे निशान के साथ बंद हुआ। 7 मार्च को होली के उपलक्ष्य में बाजार बंद रहे, जबकि 8 मार्च को चंद्रमा सूर्य के उत्तर फाल्गुनी नक्षत्र में गोचर कर रहे थे और हमारी गणना सरकारी सेक्टर की कंपनियों में तेजी की थी और इस दिन बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का पीएसयू इंडेक्स तेजी के साथ बंद हुआ। 9 मार्च को चंद्रमा अपने ही हस्ता नक्षत्र में गोचर कर रहे थे और हमारी गणना बाजार में उतार चढ़ाव की थी और इस दिन हमें बाजार में उतार चढ़ाव के बाद गिरावट देखने को मिली और निफ्टी लाल निशान के साथ बंद हुआ। 10 मार्च को चंद्रमा मंगल के मृगशिरा नक्षत्र में गोचर कर रहे थे और हमारी गणना बाजार में सामान्य कारोबार होने की थी, लेकिन इस दिन बाजार में विदेशी प्रभाव देखने को मिला और बाजार गिरावट के साथ बंद हुआ। आइए अब बात कर लेते हैं अगले सप्ताह के Bazar ke star की। 13 मार्च को जब बाजार खुलेगा तो उससे पहले मंगल और शुक्र दोनों ग्रह राशि में परिवर्तन कर चुके होंगे और चंद्रमा शनि के अनुराधा नक्षत्र में गोचर करेंगे, लिहाजा बाजार की रफ्तार सुस्त रहेगी। लिहाजा इस दिन पोजीशन बनाने से पहले थोड़ा ध्यानपूर्वक काम लेना चाहिए। 14 मार्च को चंद्रमा बुध के ज्येष्ठा नक्षत्र में गोचर करेंगे, इससे हमें बाजार में थोड़ी रिकवरी देखने को मिल सकती है। इस दिन बैंकिंग और वित्तीय कंपनियों के शेयरों पर खास नजर रखनी चाहिए, यहां काफी एक्शन देखने को मिल सकता है। 15 मार्च को चंद्रमा केतु के मूला नक्षत्र में गोचर करेंगे, इससे बाहर में उतार चढ़ाव के साथ सामान्य कारोबार होगा और इस दिन हमें IT और फरा सेक्टर में तेजी देखने को मिल सकती है। 16 मार्च को चंद्रमा शुक्र के पूर्व आषाढ़ा नक्षत्र में गोचर करेंगे, इससे हमें मीडिया, ब्यूटी, एंटरटेनमेंट और एफएमसीजी कंपनियों के शेयरों में तेजी देखने को मिल सकती है। 17 मार्च को चंद्रमा सूर्य के उत्तरा आषाढ़ा नक्षत्र में गोचर करेंगे, इससे हमें बाजार में तेजी देखने को मिलेगी। इस दौरान सरकारी सेक्टर की कंपनियों के शेयरों में तेजी देखने को मिल सकती है।
इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।